नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास show good morning India. Good morning India में खबरों का रुख करेंगे, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं आज का सुविचार। यदि आपको अपने आप पर विश्वास है तो दुनिया का कोई भी ताकत आपको सफल होने से नहीं रोक सकती। तो चलिए इसी पॉजिटिविटी के साथ कर लेते हैं खबरों का रुख। कश्मीर में परिसीमन को लेकर सियासत तेज हो गई है। इसे लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने jammu kashmir पर आठ दलों के चौदह नेताओं के साथ करीब तीन घंटे तक बैठक की। प्रधानमंत्री आवास पर चली इस बैठक में मोदी ने संदेश दिया कि jammu kashmir से दिल्ली और दिल की दूरी कम होगी। उन्होंने परिसीमन के बाद जल्द विधानसभा चुनाव कराए जाने की बात भी कही है और नेताओं से ये भी कहा है कि वो इस प्रक्रिया में शामिल हो। बैठक में jammu kashmir के पूर्व मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला और mehbooba mufti समेत गुपकार अलायंस के बड़े नेता भी मौजूद रहे। इनके अलावा गृह मंत्री amit shah, केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आजाद भी बैठक में शामिल हुए थे। बताया जा रहा है कि प्रधानमंत्री ने इस दौरान राजनीतिक मतभेदों की भी बात कही। वहीं सूत्रों के मुताबिक प्रधानमंत्री ने कहा कि राजनीतिक मतभेद होंगे, लेकिन सभी को राष्ट्रहित में काम करना चाहिए ताकि jammu kashmir के लोगों को फायदा हो। उन्होंने जोर देकर कहा कि jammu kashmir में सभी के लिए सुरक्षा और सुरक्षा का माहौल सुनिश्चित करने की जरूरत है। राजनीतिक दलों के साथ पीएम ने कहा कि बैठक विकासशील jammu kashmir के लिए जारी प्रयासों की दिशा में अहम कदम है। jammu kashmir में जमीनी स्तर पर लोकतंत्र को बहाल करना हमारी सबसे बड़ी प्राथमिकता है। परिसीमन की प्रक्रिया तेज गति से होनी चाहिए ताकि विधानसभा चुनाव हो सके और सरकार चुनी जा सके, जो jammu kashmir के विकास को मजबूती दे। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल ने आठ देशों के समूह एससीओ के ढांचे के तहत पाकिस्तान स्थित आतंकवादी समूह लश्कर ए तैयबा और जैश ए मोहम्मद के खिलाफ एक एक्शन प्लान की वकालत की है और आतंकवादी हमलों की साजिश रचने वालों के खिलाफ जल्द ही कानूनी कार्रवाई का आह्वान किया। आधिकारिक सूत्रों ने कहा कि ताजिकिस्तान की राजधानी दुशांबे में शंघाई सहयोग संगठन यानी कि एससीओ के शीर्ष सुरक्षा अधिकारियों की ओर से एक बैठक में डोभाल ने संयुक्त राष्ट्र के प्रस्तावों के पूर्ण कार्यान्वयन और संयुक्त राष्ट्र द्वारा आतंकवादी घोषित अपराधियों और संस्थाओं के खिलाफ लक्षित प्रतिबंधों पर भी जोर दिया है। सूत्रों ने बताया कि डोभाल ने आतंकवाद के वित्त पोषण का मुकाबला करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मानकों को अपनाए जाने पर भी बल दिया और साथ ही साथ एससीओ और आतंकवाद विरोधी निगरानी निकाय एफएटीएफ के बीच एक समझौता ज्ञापन का भी सुझाव दिया है।
वहीं पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में बीजेपी को राज्य की सत्ता से दूर रखने में कामयाब मुख्यमंत्री ममता बनर्जी अब 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव की तैयारियों में जुट गई हैं। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नीतियों पर लगातार हमलावर हैं। प्रधानमंत्री की कश्मीरी नेताओं के साथ मीटिंग पर ममता ने कहा कि कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाया जाना कश्मीरियों की आजादी छीनना है। उन्होंने कहा कि जिस तरह से वैक्सीन के लिए देश की बदनामी हुई, उसी तरह आर्टिकल 370 हटाने पर भी देश की बदनामी हुई है। प्रशांत किशोर पिछले 10 दिनों में एनसीपी प्रमुख शरद पवार से तीन बार मुलाकात कर चुके हैं। वहीं सिन्हा ने एक दिन पहले ही राष्ट्र मंच के बैनर तले दिल्ली स्थित शरद पवार के घर बैठक की। ये बैठक करीब ढाई घंटे तक चली, जिसमें कांग्रेस और बीएसपी को छोड़कर Aam Aadmi party, NCP, TMC, Samajwadi party, RJD और अन्य दल भी शामिल हुए थे। कांग्रेस लोगों की दुर्दशा और जनता के प्रति कथित सरकारी उदासीनता को उजागर करने के लिए 7 से 17 जुलाई तक देशव्यापी विरोध अभियान करेगी। पार्टी की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी की अध्यक्षता में महासचिवों और राज्य प्रभारियों के साथ बैठक हुई, जिसमें ये फैसला लिया गया है। पार्टी महासचिव संगठन के सी वेणुगोपाल ने एक बयान में कहा कि कोरोना वायरस महामारी बड़े पैमाने पर बेरोजगारी और वेतन कटौती के वजह से पहले से ही पीड़ित लोगों की दुर्दशा को देखते हुए कांग्रेस पार्टी ने ब्लॉक, जिला और राज्य स्तर पर राष्ट्रव्यापी आंदोलन कार्यक्रम शुरू करने का फैसला किया है। कांग्रेस पार्टी, महिला कांग्रेस, युवा कांग्रेस और अन्य मोर्चा इकाइयों से जुड़ी महिलाओं का देशव्यापी आंदोलन ब्लॉक स्तर पर शुरू करेगी और नेता और कार्यकर्ता जिला स्तर पर साइकिल यात्रा निकालेंगे। उधर बॉलीवुड के दिग्गज एक्टर शबाना आजमी के साथ धोखाधड़ी का मामला सामने आया है। उन्होंने एक पोस्ट के जरिए एक शराब डिलीवरी ऐप पर धोखाधड़ी का आरोप लगाया है। इस बात का कि डिटेल में एक्ट्रेस ने जानकारी दी है। बता दें कि शराब की डिलीवरी करने कराने वाली कंपनी का भी नाम बताया है। शबाना आजमी का कहना है कि लिविंग लिक्विड्स नाम से कंपनी ने उन्हें धोखा दिया। दरअसल एक्ट्रेस से कुछ अल्कोहल ऑर्डर की थी जो आज तक उनके हाथ नहीं आई है और पैसे पूरे ले लिए गए। शबाना आजमी ने ट्वीट कर लिखा, सावधान, मैं इन लोगों द्वारा ठगी गई हूँ। कंपनी का नाम है लिविंग लिक्विड्स। मैंने इन्हें पूरा पैसा चुकाया लेकिन मेरे पास ऑर्डर नहीं आया। साथ ही उन्होंने मेरा फोन भी उठाना बंद कर दिया है। शबाना आजमी ने बैंक डिटेल्स के साथ ये भी बताया कि उन्होंने कैसे इस कंपनी को पे किया था। तो good morning india में खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन देश भर की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए News World India.